गुड मॉर्णिग स्टूडेंट्स पिसले वीडियो में एक्सराइज 5 कम्प्लीट की थी ओकी अधिशन थे आज आपन करेंगे एक्सराइज 6 जो कि आपकी बुक में पेज नंबर 41 पे पेज नंबर 41 पे टीएस नाओ स्टार्ट चेंज दा ओडर एंड 8 एड करना है आपको क 1,2,3 ,4 आपन चाहें कि पहले त्रीर पर फिर 1 रिट करेंगे तो भी वही बहती है तो भी पर यह आएट करेंगे तो भी आएट करेंगे तो भी फ़ोर आएगा ऑप देखिए थी वं 5 में 2 8 करने पर 7 आता है आप चाहिए फिंगर पर भी काउंट कर सकते हैं 1 2 3 4 5 फिर 1 2 आप काउंट करिए 1 2 3 4 5 6 7 तो आंसर आया 7 अब आप क्या करेंगे इस ओर्डर को चेंज करतेंगे यानिकि 2 को पहले लियाएंगे और 5 को पाद ले आंसर सेम ही आएगा क्योंकि इधर 2 इधर 5 आप 2 में 5 8 करेंगे तो देखिए 1 2 फिर 1 2 3 4 5 आप आउंट करो 1 2 3 4 5 6 7 तो भी आंसर क्या आया 7 या देख रहें आप आप देखिए 6 प्लस 3 तो 6 में 1 2 3 4 5 6 1 2 3 आप काउंट करो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो आंसर आया 9 अब 3 में आपन 6 8 करेंगे तो भी वह आएगा देखिए पहले मैंने 3 लाइन कीज दी 1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो भी आपका आंसर क्या आया 9 तो आपको क्या करना है कि डिजिटर एक इसका ओडर चेंज करना है पहले आपने 6 प्लस 3 करा तो 9 आप 3 प्लस 6 करेंगे तो भी 9 या आएगा ओके ना अब देखिए 1 प्लस 7 80 आएगा और 7 में अगर 1 एड अगर जिरो अगर कश्वी तो भी 8 आएगा ओकेचा इसकी अगर 6 या हमेसा द्यान जाटना कि किसी भी द्जिट में आप जिरो एड करेंगे पर इससे लिए या जान तो आपने पहले 6 में 0 एड़ करा तो 6 आया अब 0 में 6 एड़ करेंगे तो भी 6 ही आएगा अब 1 में 4 एड़ करना है तो 1 में 4 एड़ करने पर आंसर आया 5 और 4 में आपने 1 एड़ करेंगे तो भी आंसर आएगा तो आपको क्या गड़ना इस exercise 6 को change the order and add इसको अपनी notebook में solve करना है ओके ना thank you